अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं उस्मा Qayyum, welcome back to my channel. आज की वीडियो में ये दो ड्रेस हैं जो बहुत ब्राइट एंड बोल्ड कलर्स हैं, रेड एंड गोल्डन में, जो पहनने में भी दिखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं और ये यंग गर्ल्स के ड्रेसेस हैं। तो मैं आपको एक ये नया आइडिया दे रही हूँ, ये फंक्शंस वगैरह पे बहुत अच्छे लगेंगे पहनने हुए। एक gharara है और एक शलवार कमीज़ है। तो सबसे पहले ये मैं आपको जो दिखा रही हूँ ये वेलवेट की शलवार कमीज़ है और इसको तीनों दुपट्टा ट्राउज़र शर्ट सेम सारे रेड कलर में है। ये शर्ट है, इसके ऊपर ये सारी गोल्डन कॉपर शेड में एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है और बीच में सारे सीक्वेंस लगे हुए हैं गोल्डन शेड में। और यहाँ पे ये फ्रंट सारा फुल एम्ब्रॉयडरीड है, इसके दामन पे पाइपिंग की है जरी ऑर्गेन्जा की। ये इसकी बैक साइड है, बैक साइड पे जस्ट स्प्रे है सारा और उसके फ्लावर्स के अंदर भी सारे सीक्वेंस लगे हुए हैं, जिससे वो शाइन जब करता है तो वेलवेट के साथ उसकी लुक बहुत अच्छी आ रही है। बैक दामन पे भी सारी इसी तरह पाइपिंग है और इसके स्लिट है, स्लिट पे भी जरी ऑर्गेन्जा की पाइपिंग है और पाइपिंग भी मिक्स मैंने यूज़ की है गोल्डन कॉपर शेड में। स्लिप इसके साथ ही स्टिच की है। ये इसकी स्लीव्स हैं, स्लीव्स इसकी बेल शेप में है और स्लीव्स के ओपनिंग पे पाइपिंग की है सिंपल। अब मैं आपको इसका ट्राउज़र दिखाती हूँ। ये मतलब ऊपर से घेर ज़रा खुला रख के तो नीचे से इसका जो ट्राउज़र का पायचा है ना, वो ट्राउज़र की तरह हमने किया है, तो ऊपर से थोड़ा घेर खुला है जैसे शलवार का होता है। ये इसके ऊपर हमने जो शर्ट में से कपड़ा बचा था उसी की एक पट्टी एज आ बॉर्डर नीचे अटैच कर दी है। इससे ट्राउज़र की लुक काफ़ी खूबसूरत आ रही है। ये ये देखें इस तरह ये सारी इसकी ट्राउज़र की शेप है। ये ऊपर से खुला है और नीचे से स्ट्रेट जैसे ट्राउज़र की शेप होती है उस तरह है। ये पहना हुआ बड़ा कंफर्टेबल अच्छा लगता है। अब मैं आपको इसका दुपट्टा दिखाती हूँ। दुपट्टा भी इसका फुल एम्ब्रॉयडर्ड है और उसके ये सारा स्प्रे है दुपट्टे में और दोनों जो लेंथ वाली साइड्स हैं वहाँ पे ये बेल बनी हुई है और उस साइड पे लेंथ वाली साइड पे ये सारी उसी के साथ मैचिंग लेस ऐड की है और जो पल्लू है उसके वहाँ पे ये टसल्स वाली सारी लेस लगाई है। इससे कंप्लीट लुक आ रही है और ये हम मतलब आपका ना एक अच्छा खासा सही ये फैंसी सूट बन जाता है। ये दुपट्टे की ऑल ओवर लुक है, इसका साइज़ काफ़ी बड़ा है दुपट्टे का, तो ये इस तरह ये पल्लू पे सारी लेस है। ये जी सूट की ओवरऑल लुक है।
नेक्स्ट ये है जी शर्ट, ये जामावार के कपड़े की है और ये गरारे के साथ शर्ट है। इसमें ब्राइट रेड कलर है और इसके ऊपर गोल्डन हमने सारा कॉम्बिनेशन इसके साथ किया है। नेक लाइन पे लेस ऐड की है गोल्डन कलर की और दामन पे भी वही लेस हमने ऐड की है गोल्डन कलर में। ये सारी सिंपल उसको ऊपर रख के ही लगाया है। अब मैं आपको इसकी बैक साइड दिखाती हूँ। बैक साइड से इसकी नेक लाइन भी राउंड शेप में है। वहाँ पे ये हमने डोरी ऐड की है। डोरी को ये जो शर्ट वाला कपड़ा है उसी से तैयार करके उसके नीचे ये tussal बनाया है। ये tussal की वीडियो भी मैंने शेयर की है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। बैक दामन पे भी हमने गोल्डन कलर की डोरी जो ऊपर लगाई है नेक लाइन पे और फ्रंट पे, वही हमने लगाई है। साइड्स इसकी सिंपल है चौक इसके, और इसके चौक नॉर्मल है क्योंकि ये गरारे के साथ है तो इस शर्ट की लेंथ थर्टी टू है, तो उसी हिसाब से फिर चाक इसके रखे हैं। स्लीव्स हैं, स्लीव्स के आगे भी वही लेस ऐड की है गोल्डन कलर में और स्लीव्स जो हैं क्वार्टर हैं क्योंकि ऐसे ड्रेसेस के साथ बैंगल्स वगैरह पहनी अच्छी लगती हैं तो फिर जो स्लीव्स होती हैं थोड़ी शॉर्ट अच्छी लगती हैं। ये है gharara, ये ऑर्गेन्जा है, ऊपर ये सारा जामावार उसके ऑर्गेन्जा पे बना हुआ है सारा गोल्डन और सिल्वर डबल शेड में। ये गोल्डन सिल्वर मिक्स बड़ा अच्छा टच उनका आ रहा है। ये देखें, ये काफ़ी ज़्यादा इसका फ्लेयर है। इसके ये नीचे दामन पे सारी ये गोल्डन कलर की डोरी, सीक्वेंस की लेस और फिर उसको सारा वो जरी ऑर्गेन्जा के साथ मैंने लगाया है। जहाँ पे चुनट आती है वहाँ पे ये लेस ऐड की है। लेस भी गोल्डन और सिल्वर डबल टोन में है। ये इसका तकरीबन ये पाँच गज कपड़े में सारा ये बना है और ये दो प्रिंट है, एक जो पहले मैंने आपको दिखाया है, एक ये, दोनों में डिज़ाइन चेंज है ये फ्लावर्स का, बाकी साइज़ और stitching सेम दोनों की है। ये देखिए इसके फूल इस तरह बड़े बड़े आ रहे हैं और जो पहले मैंने दिखाया वो छोटे फूलों वाला था। इलास्टिक ऊपर जो हमने लगानी है वो हमने सादा कपड़ा ऊपर फोल्ड करके लगानी है क्योंकि ये कपड़ा थोड़ा चुभता है तो फिर वो इरिटेट करेगा ऊपर से ना। तो इसके भी, इसके थोड़ी डल कलर की मैंने पाइपिंग यूज़ की है। ये इनके साथ दुपट्टा है, दुपट्टा हमने नेट का लिया है और उसके चारों साइड पे ये डोरी गोल्डन कलर की, रेड कलर की बेस टेप के साथ लगाई है और कॉर्नर पे ये एक एक tussal लगाया है मिरर वाला रेड कलर में ही। इसमें गोल्डन हल्के से वो पर्ल्स लगे हुए हैं और मिरर है और नीचे रेड कलर के ही tussal हैं धागे के बने हुए। ये सिर्फ चारों कॉर्नर पे एक एक लगाया है, बाकी सिंपल है दुपट्टा।
ये जी गरारे की लुक है ऑल ओवर। ये पहना हुआ बहुत खूबसूरत लगता है, एक रॉयल सी लुक आती है और इसमें स्मार्ट लुक आती है। आजकल लड़कियां बहुत शौक़ से ये पहनती हैं और पहना हुआ भी अच्छा लगता है। इसमें आजकल जो ज़्यादा लोग बना रहे हैं वो बहुत तंग घेर कर देते हैं, सीधी सी वो लुक कर देते हैं, उसमें अच्छी नहीं लगती। गरारा बेसिकली चुनट उसकी नी से ऊपर होनी चाहिए और खुला होना चाहिए। जितना उसका ज़्यादा फ्लेयर होगा वो उतना ही खूबसूरत लगेगा। जो बिल्कुल वो फिटिंग वाला कर देते हैं उसको हम गरारा नहीं कहेंगे। बेसिकली जो ड्रेस एक प्रॉपर गरारा है वो ये है। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। Please subscribe my channel. Thank you. अल्लाह हाफिज़।